दियर स्टुडेंट मैं विद्यास आगर और आप देखने भी इसके विद्यास आगर सिंग का चैनल तो देखी ये वीडियो है आप लोग को बीबी डी गाइड दुहर तेईस आप लोग को जो क्लास दसवी के मायत है उसका है चैप्टर वन वास्त्विक संख्याएं उसमें से हम आप लोग को अब्जेप्टिव कोशन स्वल्ब करने वाले हैं हालांके इससे पहले आप लोग को नौ वीडियो आ चुका है अगर वो व अगरो नहीं देखुएं तेदेख सकते हैं चलिए आप लोग वेडावी पर स्वल्ब करते हैं तो यहां फे देखीए आप लोग जैसे आप लोग को हम बताय थे कि ये पहली संख्या पहली संख्या गुने दूसरी संख्या आप लोग को बताये थे पहली संख्या गुने दूसरी संख्या बराबर एक सुत्र होता है क्या होता है कि लौस यहाँ पे मौसा भी इसको कह सकते हैं यहाँ पे मौसा गुने लौसा पहले लासा भी लिख सकते हैं, कोई दिकत नहीं है, ना, लासा गुने मासा, यहाँ पर बात समझे है, पहली संख्या गुने दूसरी संख्या, तो यहाँ पर मान लिजिए, जो इतना बराबर इतना है, या इतना बराबर इतना है, तो किसी को भी पहले लिख सकते हैं, तो हम तो पुरा का पुरा ये इधर लिख दिए, तो ये पुरा का पुरा इधर लिख देंगे, तो ये हो जाएगा आप लोग को, पहली संख्या गुने, पहली संख्या गुने, दूसरी संख्या होगा आप लोग को, पता चल रहा है, दूसरी संख्या होगा, ठीक न, चलिए, अब तो यहाँ पे अगर आप बात किजिएगा कि मौसा कितना है पहली संख्या गुने दुसरी संख्या अच्छा बताईए ए और बी देने का मतलब क्या है तो ए जो है पहली संख्या है और ये दुसरी संख्या है यही बात यहां भी लिका है तो यह पहली संख्या है और ये दुसरी संख्या है तो बताईए महतम समापोर तक गुने लगुत सामः पॉर्ट के और के करेंगे , आप लोगे को एग ने पी याईगा 100 आप लोगे C है जो प्रस् Kommunen में हूमा 11 excess चलिए आप लोगे सब्सक्राइब कोहें हो सब्सक्राइब के ज्यते हैं सबसे पहले हम सांत के लिए तो सर्थ देख लेते हैं तो देखिए दस्मलों पर सार अगर सांत के लिए सर्थ देखिएगा तो आप लोग एक बटा दू के पहुर एम और यहां 5 के पहुर एम यानि कोई भी परिमेश संख्या के रूप में रहता है या भीन के रूप में रहता है तो उसके हर यानि क्यू का भाज गुड़ांखंड होगा केवाल 2 और 5 का घात होना चाहिए यह मतलब नीचे में या तो 2 के पहुर रहे नहीं तो सिर्फ 5 के पहु दोनों का घातर है इसके अलावे कोई भी अतरिक्त संख्या अगर होर की जगब या नीचे में आ जाए तो वह असान्त हो जागा नहीं तो इतना रहता असान्त होगा तो चलिए हम बारी बैसे सभी अप्शन को चेक कर लेते हैं तो यहां पर देखिए अप्शन जो है आप अप्शन ए है कि 17 बता आप लोग को है 18 अगर आप लोग को 18 याद है 18 का भाजगुरंखन तो अच्छी बात है नहीं भी याद है तो आप लोग 18 का भाजगुरंखन इस तरह से निकाल सकते हैं 18 का 9 दुनी हो जाएगा यहां पर 3 तरीके हो जाएगा यानि कहने का मतरब यह तो यह इस उरुप में है कि नहीं है उपर में क्या है माइने नहीं रखता है उपर में क्या है माइने नहीं रखता है बस नीचे में देहेंगे दो के पावर है तो दो के पावर एक है लेकिन है अच्छा गुने पांच के पावर है तो नहीं पांच के जवापतीन है तो हम क या बताए हैं आप लोगो अगर दो का घात नहीं तो यहां पे आप लोगो मतलब पांच का घात नहीं तो दो और पांच दोनों का किवल घात रहेगा तब सांथ होगा नहीं तो दूसरी जो संख्या है और सांथ हो जाएगे तब यहां बताएगे दो और पांच के अलावे मे तीन के घात आ रहा है कि नहीं आ रहा है जब तीन के घात आ रहा है तो ये कभी सान्थ होगा नहीं होगा तो इसका इंसर जो हो जाएगा आप लोगो आप लोगो आप लोगो आप लोगो आप लोगो आप सान्थ तो पहले तो यह नहीं है ठीक आप देखते हैं दूगों पे सक है तो हम जाच कर लिते हैं कोनों सक बता देखे लिए हैं जाच के ठीक चलिए देखिए यहां पर पांच बाटा है आप लोग को आठ यहां पर पांच बाटा नहीं तीन बाटा है तो तीन और बाटा कहिए या आपन कहिए या बाई कहिए यहाँ पे आठ है आठ की जवाप दो के पाउर तीन लिख सकते हैं कि आठ का अगर भी नहीं करना आता है आप लोग आठ का इस तरह से कर सकते हैं चार दुनी दो दुनी इस तरह से कर सकते हैं तो यहाँ पे देखिए आठ के पाउर दो है अब हम तोब ये संखरा संध किलाती है तो इसके दस्मरों परसर क्या हो जाएगे? संध यानि आप लोग को आशांध कह रहा हताा तो ये भी अप्स만 नहीं नहीं होगा जी चलिए ये भी नहीं होगा उपर में है 179 बटा 2,000 क्या है आप लोग को? 2,000 2000 का आप लोग को अभाज गूरंखन नहीं याद है तो आप लोग इस तरह से बना दीजिएगा 179 का 179 ही लिखिएगा यहाँ पे किजिए 2 फिर यहाँ पे आप लोग किजिए यहाँ पे आप लोग को देखेए 100 से किजिए यहाँ 2 तो अच्छा यहां पर क्या लिजी इतना से और चलिए हम आप लोगों को यहां पर भाज गुलंखंड कर रहीं देते हैं नहीं तो हम तो अपने मतलब थोड़ा बहुत माइंड लगा के लिखी सकते हैं आइसे 2,000 के आप लोगे लिखश सकते हैं 2,000 के हो जागा एक है जार 2 से अनहीं पर हो जागा 늦ाट नहींद से और हो जागा हां पर दिखी नि सा चार देकल दू हो रहा है और तीन ओ पांच हो रहा है तो यहां पर पांच गुने 5 गुने पांच चलिए ये तो मालने जी हम मन में मिला रहे हैं तो गुना गुना लिख दिये हैं नहीं तो हम क्या लिखते हैं आप लोको इतना कि जब हम निकालते उधर से तो हमको साफ साफ दिखता कि दो के पावर चार है और गुने पांच के पावर क्या है तीन है अब यहाँ पे आप हमको ये बताईए, कि यहां देखिएगा अगर, तो दो का घात है न जी, आप पांच के घात है न, अदो और पांच के कोई अतरिक्त नहीं न है, तो इसलिए ये भी इस नियाम को पालन करेगा, आइस का दसमलों परसार भी क्या हो जाएगा, सांत, अकोशन कर रहा था, और सांत, तो ये भी इंसर नहीं होगा, तो तीनों नहीं होगा, तो अपसर नमबर आप लोग को ए हो जाएगा, 92 का आप लोग को अपसर नमबर ए, चलिए, अब हम 93 नमबर परसन को देख लेते हैं, चलिए, यहाँ पे देखिए 93 नमबर जो प्रसंक दिया गए है, बहुत ही असानर स्वरल है, निमली खित में कौन परिमे संख्या है, सब को एंसर देखी गया, लेकिन फिर भी आप लोग को देखना समझना है, हम आप लोग को छोड़ कर नहीं जा सकते हैं, नहीं भाग सकते ह यहाँ पे जाच करते हैं, अप्सन नमबर ए, यहाँ पे अप्सन नमबर ए जाच करते हैं, अजाच करने से पहले परिभासा मेरा सुन लीजिए, परिमे संख्या का, परिमे संख्या किसे करते हैं, ठीक, वैसी संख्या, जिसे P बटा Q के रुप में लिखी जा सके, जहां Q not परिमे काहे नहीं कर रहे हैं तो लोग कहते हैं नौग कहते हैं लोग कहते हैं लोग कहते हैं सी लोग कहेंगे कैंगे एपरिमे काहें नौट शाथ बारिमे केहें और अपरिमे क्या रूट कहेंगे तो आप लोग जानते हैं क्या करेंगे जो नदान लोग है निचे में लिख देंगे एक, कहेंगे न, तो आप देखिए, पी बटा कीव के रूप में हम लिख दियें, जहां, जहां, कीव, नौट इक वल्टु जीरो है, देख लेजिए, आँख ले, बचा लोग, इस्टुडेंट लोग ऐसे ही बोलेगा, लेकिन हम आपको पताते हैं, अगर इसके बात जब आएगा, तो आप लोग कहेंगे अपरी में संख्या है, किमकि इसके नीचे एक नहीं लिख सकते हैं, लिख सकते हैं, इसके नीचे भी लिख सकते हैं, लेकिन, जब इसको हम पी बटा कीव के रूप में लिखेंगे, तो लिख सकते हैं कि नहीं, तो ल वह एसी संख्या जो P बटा Q के रूप में लिखी जा सके Q not equal to 0 और P Q पुरा अंख हो क्या हो P Q पुरा अंख हो P और Q क्या है पुरा पुरा अंख है तो P पुरा पुरा अंख है इसमें आचा है Q पुरा पुरा अंख है तो यह पुरा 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 परिभासा पे 60 के रूप से बैट जा रहा है किसी कोई दिकरत नहीं है लेकिन जब यहां पे हम देखते हैं Q तो पुरा अंख है मतलब पुरा पुरा अंख है लेकिन यह P है पुरा पुरा अंख है रूट 7 पुरा पुरा अंख नहीं है त योगि पूनांक नहीं है इसलिए ये परी में नहीं है तो रूट साथ क्या है आप लोग को आपरी में है तो रूट साथ क्या है आप लोग को आपरी में है तो रूट साथ को हम लोग लिखेंगे आपरी में क्या लिखेंगे आप लोग को आपरी में लिख देते हैं तो हम भी हम हल कर रह है तक कोई दिकत नहीं अप लोग कोई लोग डे कर दिया होगा कोई लोग देल लोग देख रहा हुगा तो जुफा सथ में पोई सब्सक्राइक कोई कर दिया होगा एक होगे नो अब ने प्रोग वि'll작 इसका या अजा ने नहीं जानते हैं तो जान लिए गुरू के हरवाणी में ग्यान का लोग होता है गुरू जब भी आप लोग को सिख्छा दे रहा है जैसे दे रहा है जहां दे रहा है जब दे रहा है तो ले लिया किजिए ग्यान लेना चाहिए गुरू का ग्यान कहीं पे आप लोग को झुकन तो गुरू का ग्यान बस मिला चाहिए हर फिल्ड में चले देखिए यहां पे इतना बाई इतना है तो यहां पे आप लोग देखिए कि यह जो है इसको भी पी बटा क्यू की रुप में लिखा गया है जहां जहां क्यू not equal to 0 है क्यू के जबाप जीरू थोड़े है देख है यानि कहने का मतलर यह भी आप लोगो परीमे संख्या के रुप में लिखा जा सकता है इसलिए यह भी आप लोग को औरीमे Standard Sum कly तिहां पे आप लोग को सिदा परिमे संख्याय नहीं होगा ठीने अब आते हें अपना असली इंसर पे ये भी नहीं होगा और ये भी नहीं होगा ठीक तो यहां पे देखिए रूट 25 बatग में रूट 49 अब देखिए नहीं अगर पता है इसका हल हम लोग नहीं कर सकते थी नहीं रूट से बहार निकल सकता ह लेकिन अगर हम इसको बात करें, ध्यान से देखें, तो रूट 25 के हम 5 गुने 5 लिख सकते हैं, रूट में 49 के रूट 7 गुने 7 लिख सकते हैं, आप लोग को रूट का मतलब पता है, इसको रूट यानि बर्गमूल, बर्गमूल में दूगों कोई संख है, दूगों अगर 5 वी पुरा पुरा अंख है, और 7 वी पुरा पुरा अंख है, तीसलिए ये आप लोग को, 5 बटा, 7 वी हो जाएगा आप लोग को, यह आप लोग को परिमे संख्या है, तो यहाँ पर क्या है, आप लोग को परिमे संख्या है, आचान, बहुत से लड़का क्या करता है, परिमे संख्या, तो देखिए, बहुत से लड़का कैसे याद करता है, तो लोग बोलता है, अगर जिसका हॉल हो जाएगा, तो परिमे जिसका हॉल नहीं होगा अपरी में संख्या चलिए हाना कि वह से विकर के आप लोग लगभग दिमाग छोटा है लेकिन आप लोग एंसर ला सकते हैं लेकिन वह नादानी नहीं है जी असली बात आप देखते चलिए सिखते चलिए तो 93 के आप लोगो अप्शन नंबर डी हो लोगो 490 नंबर कोचन तो वही है अप्शन चेंज है तो परिमेश संख्या चुनना है तो आप लोगो को देरी क्यों करें रूट में तीन देखें तो रूट तीन में आप लोग नीची एक भी लिखिएगा तो यह पूरा-पूरा अंक है यह पूरा-पूरा अंक नहीं है परिमेश संख्या के रूप में लिखने के बाद भी और QE 바बर नूट को 0 be लिखने के बाद भी आप लोगो यह पूरा अपरी में रह जागा तो यह आप लोगो도 जैसेавать पताम सब्सक्राइब अपर सब्सक्राइब सब्सक्राइबस रूट में दूगो ठीक तो एक उसे एक कट जागा तो आप लोग आप लोग आप लोग पूरा पूरा अंक नहीं है तो यह भी क्या हो जगा आप लोग को आप परी में संख्या हो जागा अपरी में हो जागा जब यह अपरी में हो गया तो यह तो एंसर होगा नहीं तो यह भी नहीं होगा आप लोग को एंसर यह भी नहीं होगा यहाँ पर चूप चाप एक बार में कटेगा, तो यहाँ पर सिधा बात, यह दो गुणा में है, तो गुणा में आए 2 में, एक में गुणा होगा, तो आप लोगो आज यगा 2, और 2 कर नीचे लिखिएगा अग़र 1, तो असानी से इसको P बटा Q के रुप में लिख सकते हैं यहां भी लिख दिये, sorry यहां पर Q अच्छा, जहां जहां Q not equal to 0 और P की पूरांग भी है, यह भी पूरा-पूरा अंख है और यह भी पूरा-पूरा अंख है तो इतना हम कहेंगे, परिमेशन क्या है तो जब यह परिमेशन क्या है, तो यह किस क्या था तो यह इस क्या था, मतलब यह भी परिमेशन क्या है तो option number आप लोगो D हो जागा तो आप लोगो 94 का answer जो है, आप लोगो option number D हो जागा तो चलिए आप लोगो 95 नमर कोचन को देख लेते हैं चलिए दखिए, यहाँ पर 95 नमर जो प्रसन कर रहा है, 11 बटे 15 का दस्मलो परसार खाली स्थान होगा देखिए आप लोगो दस्मलो परसार सान्थ है कि असान्थ है अब देखिए कैसे चिक करते हैं, हर बारी की तरह उसी तरह हम सान्थ का सर्त लिखेंगे, तो सान्थ होता है कोई भी संख्या भीन में हो या परिमे संख्या के रूप में हो, तो उसके किव का भाज गुण खंड केवल 2 और 5 का घात हो यानि केवल 2 का पावर हो, नहीं तो 2 और 5 दोनों का पावर हो तो इस तरह हमें अगर आएगा, सान्थ हो जाएगा अनहीं तो जब दूसरा आएगा आप लोग को, तो और सान्थ हो जाएगा यहाँ पे देखिए, 11 बटा, 15 है तो 11 बटा, 15 को आप लोग सूल कीजिए अब 11 बटा 15 को किजिएगा थे 11 बटा में 15 को लिखिएगा 3 गुने 5 अब देखिए आप लोग को जैसे मान लिजे 11 बटा में 2 गुने 5 रहता तो आप लोग को 7 कहते यहाँ पे 2 रहता, यहाँ पे 2 रहता, तो 7 कहते, यहाँ पे 3 रहता, तो भी 7 कहते, यहाँ पे 7 रहता, 5 रहता, 4 रहता, कितना भी रहता, तो भी 7 कहते, यहाँ भी 9 रहता, कितना भी, मतलब केवल और केवल, यहाँ तो 2 का घात हो, नहीं तो 5 का घात हो, नहीं तो 2 और 5, दो यहाँआ गनुक का घात हो ताब कहेंगे सांथ district नहीं तो यह तीन आ गया मतलब दो के और पांच के गहात गया वे किसी दूसरा संख्या के घात आगा तीन के पांच दुएगा और चाहरा तो जब बी हो जगा इसका इंसर 95 का आप लोगो को भी हो गया चलिए अब आप लोग को चानवे निवर प्रसन को देखे लेते हैं चलिए अब देखिए यहां पे 96 नंबर जो प्रसन कर रहा है आप लोगो बृता कारपत पे तीन धावक एक ही अस्थान से दोड़ना पर रंब करते धावक मतब दोड़ने वह लड़का या लड़की या कोई ब्यक्ति हो सकता है तो यहां पे कर रहा है एक चकर लगाने में क् सकता है तो यहां पे देखिए इस तरह से माल लिजिए ब्रिताकार मैदान है यहां पे ब्रिताकार मैदान है यहां पे इस तरह से कलती हो गया थोड़ा सा ठीक चलिए तो यहां पे आप लोग अगनी बीर बन रहे हैं दोड़ रहे हैं तो आप लोग को देश के सिवा करना है चार साल के लिए या प्रमनेंटली करना है या जितने भी साल के लिए करना ह तो कुछ कोई परियोगीता है कुछ भी या इससे भी लोग LOLPadWow करने के लिए हेल्थ सई對 करने करें दोड़ रहे हैं तो मालनिगे दोड़ कर में है ठीक को दीघिमा व Б rhettो की तेजी दोड़ था तरीकों से बना सकते हैं, आप लोग को तरीका सही तरीका लगाना होगा, अनोहीं तो बहुते दिकत होगा, बहुते गलत होगा, आप लोग को पता है, तरीका लगाना बहुते जरूरी है, आप लोग नील कमल के गाना भी सुने होंगे, प्यारे नहीं कर वो तरीका से, तब संभी निकाल दीजी यह नहीं निकल दीजी एल सीम निकाल दीजिये एल सीम निकलने के Marx है और यहांपे चार अर्फ लोग फैने ओज्टीवया फैर चेह परेऊ संभे तो जब लिखने चहाईецज kon एलसी हमें क्या होता है जो संक्का सबसे अधिक किसी में नहीं ऍषाक्ए ओ और छो दोनी बार रही एलसी हम हो पर गंटा लादिये एंसर आप लोग को पराचल गया लेकिन अब बात समय दुसरा तरीका क्या है तरीका जब लगाना ही है तो दुसरा तरीका भी असान है सीक्षाइग असानी से अब देखिए LCM भी असान है कोई दिकत नहीं है लेकिन बड़ा बड़ा रहेगा तो थोड़ दू घंटा में मानली जे कोई ब्यक्ति दू घंटा में एक चकर लगा रहा है दू घंटा में एक चकर लगा रहा है और कोई ब्यक्ति लगा रहा है चार घंटा में एक चकर और कोई ब्यक्ति लगा रहा है छे घंटा में एक चकर आप लोग समझ रहे हैं तो यानि आप लो कर देखते हैं कि हमारा जो राइट इंसर है कैसे आ राज इसे दूसरा तरीका एक हो तरीका से तो मानली जी आप लोगों को इंसर दीख रहा है कि 12 गंटा हो गया है लेकिन हम सभी option पर देखते हैं मालली जी हम को इंसर आ यहसे नहीं परदा चलता हमें LCM नहीं निकालते दू क息 की जिए अपशन पेशे करवा रहा है तो मानते हैं आप लोगों जो दो गन्ता में लड़का दढ़ रहा है एक 4 गन्ता में दढ़ रहा एक चखर और च्छाओ घंता में एक चखर लगा रहा है तो उसको 그래도 eight घंत तक दढ़ आते अगर तो वो लड़का चार चकर लगा लेता न जी तो मानली जी हम दोड़वा रहे हैं यहां से यहां से दोड़वा रहे हैं तो तीनों लोग तो अब बताए जो दूग घंटा में लड़का दोड़ रहा था चार चकर लगा लेगा अजब चार चकर लगा गा तो एक चकर में यहा और चार चकर में आप लोग को यहाँ पहुँच जाएगा, इसका मतलब यह है, कि यह यही पे आके रुख जाएगा विचरा, कौन जो दू घंटा में एक चकर लगाता है, तो अब देखिए जो चार घंटा में एक चकर लगाता है, उसको दोड़वाईए आठ घंटा तक, त तो चार घंता में जब एक चकर लगाता है, तो आठ घंता में दो चकर लगाया, अब देखिए, दो चकर लगाया, तो एक घंता में यहां, पिर दो चकर में यहां, मतलब आठ घंता में एक पहिल का यह भी पहुँच गया है, आठ घंता में दू यह चकर लगाया, लेकिन यह पुणच गया दू गो लड़का यहीं पहुच गया अब तीसए लड़का का देखते हैं 6 घंटा में एक चकर लगाता है अब उसको हम 8 घंटा दोडवाएंगे तो 6 घंटा में जब आ गया एक चकर आपी चरा 2 घंटा में अभी इधरे गया होगा किमी 6 घंटा लगता तो भी यहां पेल पेल्दा Crash यहलो पिरस लिएव्या प्रूम्न को कुल संग्ताव प्रूम्न ही वहीं पहल चाहँ लोगुषम सब्सक्राफ मेरे मिल प्रूम्न जो लड़का दो घंटा में एक चकड़ लगाता है वो छाओ घंटा में कितना लगा गया तीन चकड़ लगा गया जब तीन चकड़ लगाएगा तो अब इसको चार घंटा में एक चकड़ लगाता है लेकिन दिया गया है उसके लिए चार घंटा यहाँ पर देख सकते हैं तो यह आधा चकड़ लगा लगा लेगा है मतलब यहाँ पहुंच जाएगा अभी पुरा-फुरा नहीं हुआ यह भी अपसान नहीं हुआ लेगON फिर भी देखिए और छाव घंटा में जो लड़गाता है करता है एक चिको अब Wanna देखिए जो चार घंटा में कर रहा था बखले 6 घंटा में एक चकार लगा गा लेकिन इहां हमे रहा है तो दूग को पटो लाड़क यहां है लेकिन जो 4 घंटा में लागा ता bending चकत रहां आरा हूं रहा है थो दूग को मिल रहा है तो यह भी आ chrom अपक लोग को इंसर हो गा टो ना 8 घंटट अपकुन तो यह नहीं ह पूरा हुगा? तो मान लिजए बारा घंटा में यहाँ लड़का पहुंच जाएगा, तो बारा घंटा में दोड़ाएगे, तो भाले वो दो चकर लगाएगा लेकिन एक चक्र मिःहा मा, तो बारा घंता में तीनों गो तीनों यहीं पहुंच जाएगा, मतलभ तीनों एक इहीं बींदू पर आस्थान करेगा, आइक जातों पहुँँ पहुँँें, लेकिन यहीं ओपा हैं लहीं पहुँआ जातों. जो च्छाव गुताय में लगाता है और लूसुर लूसुर दा होता है तो यहां इता हुदा सही दोड़ पैगा मतलब एग हाल एग हाल एग हो तो तीनो एक कर बिंदू पर मिलेगा कभो कबो नहीं तो ए वो ख़ले अड़कवा एक चको लगा कि यहां पहुंच रहा है बाकी सब अभी पीछुआ ही लिए है तो मील नहीं रहा है इसलिए आप लोग को अपसं नंबर डी भी नहीं होगा तो इसका एंसर आप लोग को अपसं नंबर ची हो जया या नि चान्वे नंबर के आपbelt लोग को सी हो गया चलिए अब हम सांतानवे नंबर प्रसंट को देख लेते हैं चलिए यहाँ पर देगे 97 नमबर जो प्रसंद दिया गए आप लोगो 11 बटे 25 का दस्मलो परसार खले स्थन होता है देगे 7 और असांत नहीं बताना है अगर आप लोगो 11 बटा 25 है असांत असांत कहना होता था पांच की पाउर दो लिख देते हैं आप लोगो इस सर्थ पर हो जाता है सांत तो फिर भी लेगे आप लोगो दस्मलो परसार भाग देखे बनाना है आप पगलाएं कि तो नहीं रहे हैं, या हम लोग पगलवा तो नहीं रहे हैं, तो नहीं बाबू, हम पगलवा नहीं रहे हैं, असान होने के लिए बोल रहे हैं, चार से अगर इसमें भी किजिए, तो किजिएगा तो उपर में हो जागा चगवालीस, नीचे में हो जागा, साध्य दिखिए यहां पर दस्मलों कहीं भी कोई भी जंख्यार्ट में घ्रेर 226 लेकिन आप लोग 25 से 11 कम है यहां पर कम नहीं होना चाहिए तो हम एक जीरो बढ़ा देंगे आप लोग 25 यहां पर कट्याएंगे सब्सक्राइब करने के बाद आप लोग को आ रहा है जीरो पुएंट चार चार यह दो तरीकों से हम हल कर दिये यानि आप लोग को अपसन नमबर सी ही एंसर सई हो जागा तो संतानवे का आप लोग को सी हो जागा अब चलिए हब अन्ठानवे नमबर परसंट देखते हैं ले आप लोग मेरे को मौका दीजिए आप लोग को बहुत से लड़का मेरे से जूड़कर 80% प्छले साल लाया और आप लोगको इस साल भी लाने के पुरा-पुरा संभाँना है आप लोगको तो इसलिए इस नमबर पर आप लोग कॉन्टक्स कर लीजिए इस नमबर पर कि जी वार्ट सेब किजिए तो की सर हमको special target पढ़ना है 80% के हैं जिसमें हम guarantee दे रहे हैं आप लोगो यहां पर कुछ पैसा आप लोगों को pay करना होगा देना होगा और वहां आप लोगो चार घंटा का live class मिलेगा आप लोगो चार घंटा के live class में आप लोगो पूरी subject के त्यारी करा दी जाएगी कहीं से भी कोई दिक्कत नहीं रहेगी आ त्यारी उस type का होगा आपको कि आप लोग देखकर class करेंगे और question पुछना है तो बोल सकेंगे और आप लोग को अगर हमको पुछना है आप लोगों से तो हम camera open करवा के हम देखते हुए पूछ सकते हैं कि आप लोग क्या कर रहें सबको हम देखते रहेंगे तो इस तरह के महल एकदम perfect तरीका से आप लोग को जो exam के time में महल बना के रखिए जूड के रहिए ताकि आप लोग को के और और के और हैं कि अच चली कि यहां पर देखिए अन्ठान बे नंबर जो प्रस्न दिया गए है आप लोग को 17örtर, 24 का दुसमलों पर सार होता है देखिए आप लोग को इसका मन नहीं निकलना है, कोचन भी वैसे ही है, आप लोगो सांता सांत वला है कोचन, तो आप लोगो सांता सांत वला है, तो सांत के लिए जो सर्थ होता है आप लोगो, कोई भी संक्या अगर परमेर संक्या के रुप में हो, या भी निके संक्या के रुप में हो, तो उसका जो हर होता है यानि कीव जो होता है दो और केवल पांच के घात हो तब आप लोग को सांथ होता है इस तरह से जानते हैं तो यहां पर देखिए कुछ नहीं करना है सौत्रापटा में 24 है तो 24 का भाज गुणा खना याद है तो लिख दीजिए नहीं तो हम लिख देते हैं सकते हैं दो के पाँवर तीन आगुने यहां पे तीन होता है तीकोWind कते हैं यहां पे तो सांथ होता लेकिन तो तीन आ जा जा रहा है तो हम कहते है आप लोगों को याई संख्य को तीन आरा है तो इसी के कारौन कीवल और कीवल ये और सांत जो समलोग पर साथ हो जागा यानि इसके जो होगा सांत नहीं होगा यानि क्या हो जागा आप लोगो और सांत होगा और सांत की इसमें है तो आपसर नमबर आप लोगो बी में है तो इसके अंसर आप लोगो अंठानवे का बी हो जागा चलिए अब हम आप लोग को 99 नमबर प्रस्ण को बताते हैं अब देखे लिए चलिए यहाँ पर 99 नमबर जो प्रस्ण दिया गए आप लोगो निमलिकित में कौन और परिमे संख्या है तो देखी और परिमे संख्या बताना है आप लोगो यानि P बेटा Q के रुप में जिसे नहीं लिखा जासके या आप लोग को कीव कि जाओा पर गए उसको हम देख लि Around देखे हैं पह्चोंशन यह मिक्ट है कि आ अप लोग को यहां पी शेग्टा डो गुने दो गुने दो गुने नीचे में आप लगव्याट में लिखे लेऍागा तो उप में हो जाएगा 9 और नीचे में हो जाएगा 8 अब बताईए 9 बटा 8 P बटा Q को रुप में लिखे ले रहे हैं नो जहां Q not equal to zero है न जी और P और Q पुना अंख है मने पूरा-पूरा अंख है Q भी पूरा-पूरा अंख है और P भी पूरा-पूरा अंख है यहां पे आप लोग को यहां मतलब को परीमेसंख्या हो गया तो आप लोग परीमेसंख्या हो गया अपसाना आप लोग नहीं होगा मतलब दुगव तीन पर एगो तीन पर एगो तीन पर एगो तीन यानि नौ हो जागा नौ के निच्चे लिखेंगे एक अपी बैटा कीव की रूप में असानी से लिख सकते हैं इसको जहां कीव नौट इकोवल टु जीरो है और पी और कीव देखिए ध्यान से तब पुराँख है यह भी पूरा पुराँख है यह भी इस रूप में रहेगा तो परीमें संख्या हो जागा अब देखिए इसको देखिए यह आप लोग को जब देखिएगा तो रूट में क्या ह आप लोगो 2.5 तो यह परीमे संख्या आप लोगो नहीं है और परीमे संख्या है क्या होता अगर ऐसे रहता अगर आप लोगो यह इतना ना देखे यह तो आप परीमे संख्या हो गया क्या हो गया आप लोगो अप परीमे हो गया तो यही आप लोगो इंसर भी हो जाएगा ल view foreign इसको भी हम चेक कर लेते हैं नहीं तो दिख्कत ही हो जाएगा अ लाधी हो 3 गुने साथ यहां पे तीन गुने तीन होता है दूगो साथ पे एगो साथ अदूगो तीन पे एगो तीन यानि साथ बटा तीन यानि आप लोगो पी बटा कीव के रुप में है और कीव नोटिकोल टू जीरो भी है और यहां इस वीडियो का लास्ट प्रसने 100 नमबर देख लेते हैं चलिए इस वीडियो का लास्ट प्रसने यानी 100 नमबर कोचन का सुलूशन कर लेते हैं 100 नमबर सुलूशन करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब किजिएगा नहीं पहुंचे और आपका दोस्त और फ्रेंड या आपके रिस्तदार में जितने भी लोग हैं उनका माक्स कुछ कम आ जाए तो आप लोग समझ सकते हैं कि वीडियो कितना इंपोर्टेंट है और देखना भी जरूरी है सब के लिए चलिए यहाँ पे देखिए एक बटा ती नहीं होगा किमके हमको पता है क्या होगा इदनी दोनों में से होगा अब देखिए एक बटा तीन अब एक बटा तीन आप लोग बताईए पी बटा क्यू करूप में है नहीं है, है, आछा, जहां Q not equal to 0 है की नहीं है, है, तो यह आप लोग बताइए, और PQ पुरांख है की नहीं है, तो आप लोग परिमे संगे का परिभासा जाते होंगे, वैसी संख्या जिसे P बटा Q के रूप में लिखी जा सके, और Q not equal to 0, तथा PQ पुरांख हो, और P और Q क इस रूप को पुरा शर्त मालन लेता है, तो एक बटा तीन को परिमें संख्या भी हम लोग कह सकते हैं, ततक उक्छ लोग को मन में, दिमाग में चल रहा होगा कि सहर हम तद गल्ती सोच रहे थे, और परिमें सोच रहे चलिए आप नहीं सोच रहे थे, फिर भी कोई बात नहीं, कुछ लोग सोच सकते हैं, आपरी में, क्योंकि देखिए, एक बटा तीन को भाग दिजिए गया था, आएगा 0.033333… इस तरह के संख्या सब लोग कहता है, कि आपरी में संख्या है, लेगिन आपरी में संख्या नही है, क्योंकि अगर 0.3333 है, तो 0.3 को हम 3 पर रेकरिंग दे सकते हैं, क्योंकि बार बार 3 ही आ रहा है, अज जब हम रेकरिंग दे दिए, तो अगर इसको हम मतलब P by TQ की रुप में लिखना चाहें, तो हम लोग लिख भी सकते हैं, देखिए कैसे, 0 को लिख देते हैं पुना अब देखिए, इसको चेंज करते हैं, पी बैठ की, मल लिख देखिए, आप लोग को पाता है, लेगिन हमको पाता नहीं है, तो कैसे करेंगे, तो पुञेंट के जो इधर है, तो इसको पुनांक में लिख दिजिए, जो उपर मतलब 10 मलों के बाद, जिस पर रेकरिंग है, वो संख्या लिख दिजिए, तीन, ठीक है, अच्छा, एक ओ पर रेकरिंग है, तो एक ओ नौ लिख देंगे, इतना भी लिख सकते हैं, नहीं तो, नहीं तो कटा के आप लोग, आप कटाएगा, तो तीन से कर जागा, एक बटा, तीन भी लिख सकते हैं, बताईए, इतना थ था, तो एक बटा, तीन लिख लिए, तो ये भी परी में है, ये भी परी में है, तो एक बटा, तीन क्या है, आप लोगो, परी में है, तो एक बटा, तीन कहरा था, क्या था, तो परी में है, ऐसे भी, पी बटा, की ओ लापे भी, ऐसे भी, ठीकना, तो यानि, आप सो नंब कोशन को असानी से और एक भी कोशन नहीं होगा कि नहीं समझा पाए हैं आप लोगों तो इस बात को देखकर लाइक कीजिए और चैनल सस्क्राइब कीजिए तो ठीक है आप लोगों हम मिलते हैं अंगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत बंदे मातिरम